अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आपके दुआ से हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। फ्रेंड, आज गेहूं के आटा से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाऊंगी। तो एक कटोरी गेहूं का आटा लिए, चार चम्मच सूजी लिए। फ्रेंड तो सूजी डाल दिए। अब इसमें अजवाइन डालूंगी, थोड़ा सा अजवाइन है, सौंफ है और कलौंजी है। तो ये सबको मैंने धो लिया है, धोकर इसमें अब डाल दिए हैं। फ्रेंड तो अब इसमें तेल डालूंगी। तो रिफाइन तेल लिए हैं, तो एक चम्मच रिफाइन तेल डाल दिए हैं। अब इसमें नमक स्वाद के अनुसार डालिएगा, तो मैं स्वाद के अनुसार नमक डाल दिए हैं। नमक डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। फ्रेंड तो अब इसको अच्छे से गूंद लेती हूँ, जिस तरह रोटी का आटा गूंदा जाता है। तो फ्रेंड देखिए आटा को अच्छे से गूंद लिए। अब इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट पर डाल देती हूँ। फ्रेंड तो कढ़ाई चढ़ा दिए, कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल रही हूँ। तो फ्रेंड देखिए दो चम्मच तेल डाल दिए हैं। फ्रेंड तेल गर्म हो गया है तो इसमें जीरा डाल देती हूँ। जीरा को थोड़ी देर के लिए चटकने देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड चटक चुका है जीरा। तो इसमें अब अदरक जो है उसको घिस लिए तो वो डाल देती हूँ। इसको थोड़ी देर के लिए पका रही हूँ, इसको थोड़ी देर ही पकाऊंगी। तो अब देखिए इसमें हरी मिर्च दो डाल दिए हैं और लहसुन का कलिया दो तीन डाल दिए हैं। अब इसको अच्छे से भून लेती हूँ। फ्रेंड तो इसको थोड़ी देर भून लिए हैं। अब इसमें डाल रही हूँ हींग। तो हींग थोड़ा सा ही डाले हैं, इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, तो इसलिए मैं हींग डाल दिया। आपको पसंद है तो डालिएगा, नहीं पसंद है तो नहीं डालिएगा। तो देखिए अब आधा चम्मच डाल दिए हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डाले हैं, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल दिए हैं, आधा चम्मच गरम मसाला डाल दिए हैं। फ्रेंड तो एक चम्मच इसमें आमचूर का पाउडर डाल दिए हैं। अब इसको अच्छे से भून लेती हूँ। फ्रेंड मसाला को थोड़ी देर ही पकाऊंगी। तो देखिए फ्रेंड अच्छे से पक चुका है मसाला। तो अब इसमें उबला हुआ आलू डाल दूंगी। तो देखिए फ्रेंड आलू जो है सो पहले ही मैं छील कर अच्छे से मिक्स कर दिए थे, इसमें नमक भी डाल दिए थे। तो देखिए अब इसको थोड़ी देर के लिए पकाऊंगी। माय यूट्यूब फैमिली मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। माय यूट्यूब फैमिली आप लोग वीडियो देखते हैं पर वीडियो को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब इसको निकाल लेती हूँ और ठंडा होने के लिए डाल देती हूँ। फ्रेंड आटा भी अच्छे से देखिए सेट हो चुका है। तो अब इसका छोटा छोटा लोई मैं बना लेती हूँ। तो देखिए मैं छोटा छोटा लोई तोड़ रही हूँ, इसको बना लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड लोई बना लिए हैं। तो अब इसको बेल लेती हूँ। फ्रेंड आलू ठंडा हो गया है। तो देखिए आलू को मैं थोड़ा सा ही ली हूँ और इसको गोल शेप में बना लेती हूँ। तो देखिए इस तरह से बन गया है। तो इसको मैं एक एक करके सबको बना लेती हूँ। तो फ्रेंड देखिए बेल लिए हैं रोटी के जैसा और बीच में डाल दिए हैं। अब इसको साइड से कट करूँगी। फ्रेंड तो देखिए इस तरह से चारों तरफ से कट कर देना है। तो इस तरह से देखिए मैं कट कर रही हूँ, इस तरह से आप भी कट कर दीजिएगा। तो देखिए इस तरह से कट हो चुका। फ्रेंड तो अब देखिए इसको इस तरह से फोल्ड करना है।
फ्रेंड तो देखिए इस तरह से बन गया है तो जो भी बचा हुआ है वो सारा को बना लेती हूँ। तो देखिए सारा नाश्ता बन के तैयार हो चुका है तो अब चलती हूँ गैस की तरफ़। फ्रेंड कढ़ाई में तेल डाल दिए थे, गर्म हो गया है कढ़ाई में तेल तो इसमें सारा नाश्ता डाल देती हूँ। तो देखिए सारा नाश्ता डाल दिए हैं, इसको थोड़ी देर अभी पकने देती हूँ। तो थोड़ी देर पक चुका है तो इसको पलट देती हूँ। फ्रेंड तो देखिए सबको पलट दिए हैं, पलटने के बाद थोड़ी देर छोड़ दिए थे तो देखिए फिर से पलट दी हूँ। तो देखिए अभी थोड़ा कच्चा है तो इसको फिर से पलट देती हूँ। पलटने के बाद देखिए अब पक चुका है अच्छी तरह से तो मैं नाश्ता को अब निकाल लेती हूँ। फ्रेंड तो देखिए नाश्ता कुरकुरा और यम्मी बन के तैयार हो चुका है। तो आज के ब्लॉग को एंड करती हूँ, अगले ब्लॉग में मिलूँगी। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा।